नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम Shakti Kapoor यानी जो विलेन का रूप कर चुके हैं कई फिल्मों में, उनके बारे में, उनकी Lifestyle, उनकी net worth के बारे में संपूर्ण आपको उनके बारे में बताएंगे। तो बने रहिए वीडियो में, वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। दोस्तों Shakti Kapoor एक लंबे समय से फैंस के दिलों में राज करते आ रहे हैं। Shakti Kapoor एक्टर हमेशा से ही अपनी खास एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों आज हम आपको एक्टर के net worth से पूरा रूबरू करवाएंगे। बॉलीवुड में अपनी खलनायकी और कॉमिक टाइमिंग के लिए Shakti Kapoor फैंस के बीच काफ़ी फेमस है। Shakti Kapoor का असली नाम सुनील सिकंदर लाल कपूर है। दोस्तों Shakti Kapoor एक ऐसे कलाकार है जिन्होंने अपने दम पर मनोरंजन जगत में एक खास पहचान बना ली है। Shakti Kapoor ने 700 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है दोस्तों, और अब भी फिल्मों में उतने ही एक्टिव भी रहते हैं। दोस्तों Shakti Kapoor ने करियर की शुरुआत में ही नायाब फिल्मों में काम किया था। कुर्बानी और रॉकी जैसी फिल्म में एक्टर ने नेगेटिव रोल प्ले करके हर किसी को हैरान कर दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि ये नायाब एक्टर करोड़ों की संपत्ति पर राज करता है। दोस्तों एक्टर Shakti Kapoor की net worth की बात करें तो इनकी net worth 36.5 करोड़ के आसपास बताई गई है। दोस्तों ये संपत्ति एक्टर ने अपने दम पर एकत्रित की है। आपको बता दें कि Shakti Kapoor की कमाई का साधन सिर्फ एक्टिंग है। वह कुछ रियलिटी शोज आदि में बतौर मेहमान बनकर कमाई करते हैं। Shakti Kapoor अपने बच्चों और पत्नी के साथ मुंबई में रहते हैं। दोस्तों दोस्तों मुंबई में Shakti Kapoor एक्टर का खुद का घर भी है। इसके अलावा एक्टर के पास कई शानदार गाड़ियां भी है। हालांकि Shakti Kapoor की गाड़ियों की पूरी तरह से आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। दोस्तों दोस्तों आपको बता दें कि 1977 में रिलीज हुई फिल्म खेल खिलाड़ी से Shakti Kapoor ने एक्टिंग में अपने करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद Shakti Kapoor कुर्बानी और रॉकी में नजर आए थे। दोस्तों इन दोनों फिल्मों ने Shakti Kapoor के करियर को खास पहचान दिलाई। फैंस को शक्ति का विलेन वाला किरदार दोनों ही फिल्मों में काफ़ी पसंद आया था। वैसे बता दें कि नायाब एक्टर सुनील दत्त ने Shakti Kapoor को फिल्म रॉकी के लिए बतौर विलेन लिया था। सुनील को उनका नाम सिकंदर लाल कपूर, जो ओरिजिनल नाम है, बतौर विलेन खूब जमा नहीं था उनको। इसके बाद सुनील दत्त ने ही उनका नाम बदलकर Shakti Kapoor रख दिया था। दोस्तों शक्ति ने राजा बाबू, बाप नंबरी बेटा, दस नंबरी, अंदाज अपना अपना, तोहफा, चालबाज जैसी फिल्मों से सभी को हैरान किया था। दोस्तों Shakti Kapoor की ये Lifestyle वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।